हलो आप देख रहे हैं दिललन टॉप इंडिया की सबसे बेटरेंट डांस डिरेक्टर या कहें कोरियोग्रफर हैं सरोज खान उन्होंने श्री देवी से लेकर मादुरी दिक्षित और दिपिका पादु कोन तक के लिए एक से बढ़कर एक सूपर इट गाने कोरियोग्राफ क इनके बीच आई दिक्कतों की वज़ा है बैग्राउंड डांस यानि वो डांस जो किसी भी गाने या इवेंट में स्टार्स के पीछे डांस करते हैं Cine Dancers Association, CDA, नाम की संस्ता है, Background Dancers की सबसे पुरानी संस्ता है, यह association फिल्म टीवी में काम करने वाले dancers के बुन्यादी हक के लिए काम करती है, जैसे सबी dancers को काम के बदले संस्ता द्वारा फिक्स की गई जो रकम है, 45,000 रुपे वो मिले, यह रकम शूटिंग खत्म होने के हफ विधाएं मोईय करवाई जाएं, इस तरीके के सारे काम, सरोज खान से लेकर वेब भी मोचेंट, रेमो डुसूजा, एहमद खान और खुद गणेश आचारे भी इसी association से निकले हैं, फिलहाल सरोज खान CDA की brand ambassador हैं, उन्होंने गणेश पर आरोप लगाया है कि वो CDA के members को पैसे का लालज देकर अपने नए स्थापित संस्था, All India Film Television Events Dancers Association, EFTDA में लेकर जा रहे हैं, वो अपने position का दुर उपयोग कर रहे हैं और पुरानी संस्था का नाम खराब कर रहे हैं, सरोज का ये भी कहना है कि गणेश background dancers को मिलने वाले पैसों में भी मतलब commission लेते हैं, उ dancers ने मिलकर खुद CDA छोड़कर EFTDA नाम की संस्था बनाई है, क्योंकि वहाँ उनकी कोई सुन नहीं रहा था, उनके साथ अन्याय हो रहा था, गणेश के मताबिक वो बस EFTDA के उद्गाटन समारों में शरीक होने गए थे, क्योंकि dancers ने उन्हें specially इस function में शामिल होने के लि order के वो संस्था फिर दुबारा शुरू कर दिया गया, बिना चुनाव कराए सभी बड़े पदों पर लोग न्यूक्त कर दिये गए, ये वो लोग हैं जिन्होंने जीवन में खुद कभी dance नहीं किया, सरोज खान के आरोपों पर सफाई देते हुए गणेश आचारे ने कहा कि भगवान की दया है कि उनके पास बहुत सारा काम है, हर अपते उनकी कोई ना कोई picture release होती है, इससे वो ठीक ठाक पैसे भी कमा लेते हैं, वो इस association से पैसे बनाने के लिए नहीं जुड़े, वो इतना व्यस रहते हैं कि इस तरह की चीज़ों के लिए उनके पास time ही नहीं होता, लेकिन डांसर्स की हालत उनसे देखी नहीं गई, इसलिए वो उनके हक के लिए लड़ रहे हैं, ये बात CDA में बड़े पदों पर बैठे लोगों को खल रही है, क्योंकि उन्हें पैसे खाने को नहीं मिल रहे, कुल मिलाकर बात ये है कि दो नामी और काबिल लोगों में काम किया जाए, ये अभी तक की बाते हैं, आप इसके बारे में कोई और अपडेट आता है, तो जरूर आपको लेलन टॉप पर मिल जाएगा, देखते रहिए, ऐसी और सिनिमा जगत की और देश-दुनिया की खबरों के लिए, बाकी ये वीडियो आपने देखी है, इस